सौनभद्र के बबनी थाना चेत्र के मजीट गाउं में जमीनी विवाद को लेकर एक वृद की लाठी डंडी और पत्थर से मार कर हत्या करती हत्या की सूचना मिलते ही मौके पर पुलिस ने पहुंच कर शोग को पोस्ट मार्टम के लिए दुद्धी समुदाइक स्वास्ते केंद्र भेज दिया मृत्त के परिजन का कहना है कि उसका पिता रामधनी लोहार के पास हल बनवाने के लिए गया था और घर से कुछी दूरी पर लाठी डण्डे और पत्थर से मार कर उसकी हत्या करती गई पुलिस दिखशक सलमान ताज़ पाठल ने बताया कि जमीनी विवाद में हत्या हुई है मृत्तक के पार्टी दारों द्वारा ही लाठी डंडे से पीट कर हत्या की गई है हत्या के बाद शोको बोरे में भरकर सडक पर लाकर फैक दिया गया था प्रस्थिती के अनुसार आरोप्यों को ट्रेसकर पुलिस ने गिरफतार कर लिया है और आगे की वीधी कारिवाई की जा रही है सौनभदर के बबनी थाना इलाके के मजीट गाउं में 65 वर्षी रामधनी की उसी के पाटिदार द्वारा लाठी डंडो से पेट कर हत्या कर दी गई इसके बाद पुलिस जनों को किसी तरह इसकी जानकारी मिलने पर उन्होंने पुलिस को सूचना दी मुखे पर पहुंचे पुलिस ने शोब को कबजे में लेकर पोस्च मार्टम के लिए भेज दिया हालांकि इस मामले में पुलिस अदिक्षक सल्मान तास पाटिज ने बताया कि यह हत्या रामधनी 65 वर्ष के पाटिदारों द्वारा जमीनी विवाद को लेकर की गई है लेकिन पुलिस ने प्रस्थीती और चोट को देखते हुए आरोप्यों की पहचान की इन तीनों आरोप्यों को गिरफ्तार करागे की कारिवाई शुरू करती है जी क्या नाम है आपका पन्ना लाल है कहां के रहने वाले हैं गराममजीद के रहने वाले हैं जी क्या मामला है मामला यह है सर कि मेरे पिता जी घर से जा रहे ते जल जल लहार के पास करसना प्रगवाने के लिए तो उनकी कराहने का वाज दिया पुलिया के पास, तो मैं दवड़ा उनके पीछे वहाँ पर लाठी, जन्दा और पथर से उनकी हथ्या हो चुकी थी अच्छा, तो उस समय मृत्यू हो चुकी थे कि आपके पहुंचने के बाद मृत्यू हो चुकी थे, फिर आप क्या किये करवाई में लगे हुई है, फिर आगे आप क्या चाहते हैं, आगे मैं चाहता हूँ सर, तो उनको कड़ी से कड़ी सदय दिया है, जी धन्यवादी यह थाना बबनी में एक 65 वर्ष यजगती रामधनी की लाठी डंडे से पीट कर हत्या हुई है, इसमें इनी के जो सहकातिदार पटिदार लोग हैं, इसमें रामलाल सन अफ महिपाल और उसका भाई अर्जुन सन अफ महिपाल और रामलाल का ससूर रामाउतार, इन लोगों इसकी डेथ हुई तो एक बोरे में भरकर इसको एकसीडेंट दिखाने के लिए और रोड पर इसकी डेट बोड़ी को लाकर फेक दिया था, पुलीस को जब सुचना मिली तो उसकी चोटों के निशान के आधार पर और अन्य परस्तिती साक्स के आधार पर इसको ट्रेस किया